So Realme 9 5G Pro mobile phone जो है मार्केट में लॉन्च हो चुका है, मार्केट में आ भी गया। देन फाइनली हमने इन्हें कल परचेज भी कर लिया। अब ये जो फ़ोन है कैसा है, क्यों है एंड इसका लुक वगैरह फर्स्ट लुक कह सकते हैं या फिर आपको एक छोटा सा अनबॉक्सिंग, देन इसके सभी सेटिंग्स को बताऊंगा कि अगर आपने इस फ़ोन को लिया है तो आपको कौन कौन से सेटिंग करना चाहिए एंड मोस्टली आपको सेटिंग कौन कौन से करना चाहिए। बिकॉज इस फ़ोन को लिए हो तो अगर सेटिंग्स को अच्छे से कर लेते हो आपका फ़ोन का लाइफ जो है बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। तो चलो यार वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, चेक करते हैं एक छोटा सा अनबॉक्सिंग के बाद सेटिंग्स को। सो लेट्स गो। सो इस फ़ोन के अंदर एक ख़ास चीज़ दिया गया है कि जब आप हम बेसिकली अपने फ़ोन को कैसे ऑफ़ करते हैं, ऑफ़ करने के लिए, पावर ऑफ करने के लिए सिंपली हम जो है पावर बटन पे क्लिक करके रखते हैं तो हमें पावर ऑफ का ऑप्शन आ जाता है और वहाँ से जो है हम इस फ़ोन को ऑफ कर देते हैं। लेकिन अगर हम इस फ़ोन के अंदर देखें तो इस फ़ोन के अंदर पूरे सिस्टम को ही चेंज कर दिया गया है। इसके अंदर आपको पावर प्लस वॉल्यूम बटन को क्लिक करके रखना होता है थ्री सेकेंड्स के लिए। उसके बाद आपके सामने ऑप्शन आएंगे, जैसे कि रिबूट का ऑप्शन आएगा, पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा, फ्लाइट मोड का ऑप्शन आएगा एंड जो भी ऑप्शन आते हैं वो आपके शो, आपके पास शो होंगे। तो आपने इस फ़ोन को लिया है तो आपने इस चीज़ को नोटिस भी किया होगा। देन मुझे तो ये कोई भी मतलब किसी तरीके से अच्छा नहीं लगा। देन हो सकता है मैं भी आपको अच्छा लगा हो, क्योंकि सबकी चॉइस अलग अलग है। तो सो बात कर लेते हैं फ़ोन के कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स को जो कि आपको करना चाहिए। बेसिकली कह सकते हैं कि मैं वो सभी सेटिंग्स आप सभी को बताने वाला हूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड आपके फ़ोन के लिए भी। तो यहाँ पर सबसे पहले आप जो है सेटिंग्स के अंदर आ जाएँ, यहाँ पर आपको सर्च करना है कलर स्कीम। तो यहाँ से हम सिंपली सर्च कर लेते हैं कलर स्कीम। सो अब देखो चीज़ें ऐसी हैं कि आप अपने फ़ोन को हमेशा यूज़ करने वाले हो, एक दिन यूज़ करके तो फेंक नहीं दोगे, तो इसलिए इस सेटिंग को करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जैसे तुम इसे ओपन करोगे तो तुमको यहाँ पे तीन ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे कि विविड, स्टर्ड एंड स्टैंडर्ड। तो तुम जिसमें रखना चाहते हो रख सकते हो, अपने आइज़ के हिसाब से देख लेना कि तुम्हारे लिए कौन परफेक्ट है। देन नीचे में तुमको एक कस्टमाइजेशन का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर तुम कस्टम पर क्लिक करके अपने फ़ोन के स्क्रीन कलर को चेंज कर सकते हो अपने आइज़ के हिसाब से, ताकि जब तुम फ़ोन को यूज़ करो तो ज़्यादा दिक्कत ना आए तुमको। मैं तो कुछ ऐसा रखता हूँ बिकॉज मेरे को थोड़ा सा कूल लुक जो है अच्छा लगता है। सो, बात करें अगर दूसरे सेटिंग की, तो दूसरे सेटिंग में तुमको क्या करना है, अपने सिक्योरिटी अपडेट को चेक करना है। बहुत सारे लोग बोलेंगे कि हम तो सिक्योरिटी अपडेट कर नहीं सकते बिकॉज सिक्योरिटी अपडेट तो कंपनी वाले करते हैं ना। तो तुमको क्या करना है, तुमको कुछ नहीं करना है, सिंपली क्या करना है, सिक्योरिटी स्टेटस के अंदर जाना है। अब यहाँ पे तुम अपना इंटरनेट ओपन कर लेना है। देन यहाँ पे तुमको सिक्योरिटी अपडेट देखने को मिल जाएगा। देन यहाँ पे यहाँ पे आपको गूगल प्ले प्रोजेक्ट भी मिल जाता है, तो इसके ही थ्रू आप जो है गूगल प्ले प्रोजेक्ट को भी अपडेट कर पाओगे। देन यहाँ पे फाइंड डिवाइस को भी इनेबल रखना, यहाँ पे इसे ऑफ रखना सबसे बड़ी मूर्खता है, बिकॉज मैंने अभी ऑफ किया था कि आप सभी को बता सकूं कि आपको ऑन रखना चाहिए, तो आप इस चीज़ को मत भूलिएगा।
सो अब हम बात करते हैं इस सेटिंग के अंदर, जो अभी जो सेटिंग मैं आप सभी को बताने वाला हूँ वो है बैकअप एंड रीसेट। अब देखो फ़ोन लियो तो कभी ना कभी रीस्टार्ट तो करना ही पड़ता है ना यार, क्या करे, फ़ोन है करना ही पड़ेगा। सो तुमको सबसे पहले अबाउट फ़ोन के अंदर चले आना है एंड यहाँ पे तुमको एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड रिस्टोर का, तो तुमको सिंपली इस पर क्लिक कर लेना है। देन यहाँ पे अगर बात करें बैकअप एंड रीसेट सेटिंग्स की, तो ये पूरा का पूरा चेंज हो चुका है। तो तुमको यहाँ पे कुछ ऑप्शंस अलग अलग तरीके के दिख जाएंगे, तो इससे घबराना नहीं है तुमको। यहाँ पे देखो मोबाइल डिवाइस का एक ऑप्शन मिलेगा, तुमको सिंपली इस पर क्लिक करना है। अपना यहाँ पे जो है पैटर्न को ड्रॉ कर लेना है, तो हम ऐसे पैटर्न को ड्रॉ कर लेते हैं। देन यहाँ पे एक बैकअप का ऑप्शन मिलेगा, तो रीस्टार्ट करने से पहले बैकअप लेना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो तुम जो है बैकअप ले लेना, बिकॉज अगर ऐसा कर लेते हो तो तुम्हारा जो है डेटा सेव रहेगा। देन नीचे में आपको फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके इजीली इरेज ऑल डेटा पर क्लिक करके तुम अपने फ़ोन को जो है रीस्टार्ट कर सकते हो। अब देखो यार, तुम अपने फ़ोन को अपडेट कैसे करोगे, ये बहुत ही सिंपल, ये बताना मेरा फ़र्ज़ तो बनता है, बट तुम सभी को मालूम होगा, इसलिए मैं तुम सभी का टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। तो सिंपली तुमको सबसे नीचे आना है, यहाँ पे तुमको एक ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स का। अब इस लाइक सेटिंग के ऊपर मैंने एक प्रॉपर वीडियो अपलोड कर रख के रखा है अपने चैनल पे, तो तुम चाहो तो जाकर उसको चेक कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। एंड यहाँ पे देखो, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे तुमको एक ऑप्शन मिलेगा डेवलपर ऑप्शन का। अब देखो, तुम अगर अपने फ़ोन के लाइफ को इंक्रीज करना चाहते हो तो डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करके जरूर रखना, बिकॉज मैं आप सभी को एक एग्जांपल देता हूँ कि मान लो तुमको कोई खाने वाला चीज़ दिया जाए, लेकिन तुम उसे कुछ मतलब ज़्यादा शेप लेके खा रहे हो तो वो तो जल्दी खत्म हो जाएगा ना यार, लेकिन अगर उसको एक लिमिटेड शेप में खा रहे हो तो वो ज़्यादा दिन तक चलेगा। सो यही चीज़ इसमें भी अप्लाई होता है। इसके अंदर तुमको यहाँ पे एनिमेशन स्केल को ढूंढना है एंड विंडो एनिमेशन स्केल को ढूंढना है। अब देखो यहाँ पे विंडो एनिमेशन स्केल भी मिल गया है, ट्रांजिशन एनिमेशन स्केल भी मिल गया है। तो इन तीनों में जो यहाँ पे वन है इसको तुम 0.5 कर लेना, बिकॉज यहाँ पे देखो मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखो 0.5 का भी ऑप्शन आ रहा है, तो तुमको इसको कर लेना है। इससे क्या होगा कि तुम्हारे बैकग्राउंड में कम से कम एप्लीकेशंस रन होंगे, एंड जब आपके बैकग्राउंड में बहुत कम एप्लीकेशंस रन होंगे तो इससे ये होगा कि आपका फ़ोन बहुत ही कम, मतलब आपके फ़ोन का सिस्टम जो है बहुत ही कम यूज़ होगा, जिसकी वजह से आपका फ़ोन का लाइफ जो है थोड़ा सा इंक्रीज हो ही जाएगा। तो इस सेटिंग को इनेबल करना मत भूलना। एंड इसके नीचे ही एक स्मॉलेस्ट विड्थ का ऑप्शन मिलता है जिसको कि हम डीपीआई बोलते हैं, तो इसको भाई कभी मत यूज़ करना, वरना बहुत प्रॉब्लम में आ जाओगे, बता रहा हूँ, सच में बता रहा हूँ, बहुत प्रॉब्लम में आ जाओगे। सो अगर बात करें अपने लास्ट सेटिंग की, कि तुमको अगर कोई सेटिंग समझ में नहीं आ रहा है, कोई मतलब कोई प्रॉब्लम आ रहा है अपने फ़ोन के अंदर, तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है सर्विस एंड फीडबैक का। अब ये क्या होता है, क्यों है, कैसे करना है, इसके ऊपर भी एक प्रॉपर वीडियो अपलोड है, तो तुम सिंपली यूट्यूब पर सर्च भी कर सकते हो service and feed, what is service and feedback, तुमको मेरा वीडियो मिल जाएगा। बाकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जाके चेक कर लेना। सो यही कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स थे तुम सभी के फ़ोन के लिए, Realme 9 Pro 5G phone के लिए। सो एक सेकेंड, अगर तुम Realme 9 लिए हो या फिर Realme 9 Pro लिए हो, Realme 9 Pro Plus लिए हो, Max लिए हो या जो भी लिए हो, उसके अंदर इन सेटिंग्स को अप्लाई कर सकते हो, बिकॉज सब में सेम सेटिंग्स ही अप्लाई होंगे। सो यही था आज का वीडियो एंड आई होप कि वीडियो तुम सभी को काफी सही लगा। वीडियो चला वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही, bye bye and take care guys, love you मेरे भाई लोग।